हाय एवरीवन, मैं हूं आपका दोस्त राम। आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए एक नया टॉपिक जिसमें कि अपन देखने वाले हैं कि कि ब्रांच क्या होती है, राइट, और ब्रांच को कैसे क्रिएट करते हैं और Repository को क्लोन क्यों करते हैं और कैसे करते हैं, राइट। लास्ट वाले वीडियोज में मैंने ऑलरेडी कवर कर चुका हूं कि गिट क्या होता है, GitHub क्या होता है, राइट, गिट कैसे इंस्टॉल करते हैं, वो सारा प्रोसेस डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। GitHub में यूजर कैसे क्रिएट करते हैं वो डिटेल में डिस्कस किया हुआ है, राइट। GitHub Desktop एप्लीकेशन को कैसे कहाँ से डाउनलोड करना है, कैसे करना है, इंस्टॉलेशन कैसे करना है और उसमें लॉगिन कैसे करना है, वो सारा मैंने डिटेल में डिस्कस किया हुआ। सो अभी अपन समझते हैं कि क्लोन क्या होता है बेसिकली, राइट। सो क्लोन क्या होता है कि अपना जो सर्वर है फॉर एग्जांपल, राइट, ये अपना सर्वर है, सर्वर पे अपन ने Repository बना रखी है, राइट। यहाँ पे अपन ने क्या किया, ये Repository इस टाइप से बना रखी है अपने फॉर एग्जाम्पल, राइट। और ये Repository कहाँ पे पड़ी है अपने पास, सर्वर पे पड़ी हुई है। और अपना जो यहाँ पे डेस्कटॉप है, ये अपना डेस्कटॉप है, राइट, और यहाँ पे इस डेस्कटॉप पे अपन क्या कर रहे हैं, यहाँ पे अपन काम करते हैं, राइट। अब मुझे यहाँ से अगर सर्वर से डेटा है, सर्वर से मान लो कि मेरे को ये ये वाला जो Repository है, ये वाला, अगर इसको मान लो मुझे यहाँ पे लाना है अपने डेस्कटॉप पे, क्योंकि अपने डेस्कटॉप पे क्या कर रखा है, अपना जो लोकल सिस्टम है वहाँ पे क्या कर रखा है, अपने डेस्कटॉप एप्लीकेशन यहाँ पे जो GitHub Desktop एप्लीकेशन है वो वहाँ पे इंस्टॉल कर रखा है, वहाँ पे अपने पास उसको मॉडिफाई कर रहे हैं, चेंज करना है, वो सारा करना है। तो अपन डायरेक्ट वहाँ पे सर्वर पे चेंज नहीं करेंगे, अपन इस जो Repository है सर्वर पे उसको क्या करेंगे, यहाँ से उसको कॉपी करेंगे और उसको कहाँ पे लाएंगे, अपन लोकल सिस्टम पे, राइट। उसी को, इसी जो प्रोसेस है इसी को अपन क्लोनिंग बोलेंगे, यानी कि सर्वर से जो कोड है वो अपन पुल करेंगे, कहाँ पे कॉपी करेंगे उसको, लोकल सिस्टम पे, राइट। यानी कि अपन इसको क्लोन कर रहे हैं बेसिकली। टेक्निकली जो GitHub की टेक्निकल लैंग्वेज है उसमें क्या बोलते हैं, इसको क्लोन बोलते हैं कि clone mean same to same, right. जो एग्जैक्ट जो कोड है पूरा का पूरा वो अपना कहाँ पे कॉपी कर रहे हैं, लोकल सिस्टम पे, और इसी को अपन क्लोन बोलते हैं। अब ये कैसे करते हैं वो मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्लोन कैसे करते हैं, राइट। तो I hope आपको समझ में आ गया कि क्लोन क्या होता है। अभी अपन इसको डेस्कटॉप एप्लीकेशन के थ्रू देखते हैं कि क्लोनिंग कैसे की जाती है। अगर अपने को यहाँ से कॉपी करना है और यहाँ पे लाना है तो क्लोनिंग के लिए इसका एड्रेस पता होना चाहिए, राइट, इसका लिंक पता होना चाहिए कि कहाँ से कॉपी करना है, राइट। तो वो कहाँ से, वो लिंक अपन कहाँ से लेंगे, मैंने आपको बताया था कि जो अपना GitHub जो वेबसाइट था, राइट, वहाँ पे अपन ने एक Repository क्रिएट की थी, तो उस Repository का लिंक अपन वहाँ से ले लेंगे, GitHub जो अपना वेबसाइट है, और वहाँ से फिर उसको अपन इस डेस्कटॉप एप्लीकेशन के थ्रू जो कि यहाँ पे अपन ने इंस्टॉल कर रखा है ऑलरेडी, उसके थ्रू अपन इसको क्लोन करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे अपन ने लास्ट वाले वीडियो में देखा था कि टेस्ट रेपो, Repository अपन ने बनाया था, राइट। तो इस Repository में जाएंगे अपन और यहाँ पे आपको राइट साइड में यहाँ पे देखिए ग्रीन में कोड दिखा हुआ है, राइट। इस कोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको ये लिंक आ जाएगा, GitHub CLI link, यहाँ से अपन कर सकते हैं अगर अपने को ऐसे Repository को क्लोन करना है। ये कमांड्स हैं, ये भी मैं आपको रन करके दिखाऊंगा आने वाली वीडियोज में कि CLI के थ्रू अपन कैसे Repository बनाते हैं कमांड से, right. Desktop GitHub desktop application का यूज नहीं करेंगे अपन, वहाँ पे अपन डायरेक्ट कमांड से ही सारा Repository बनाएंगे, राइट। तो यहाँ पे अपन अभी के लिए क्या कर रहे हैं, इस HTTP वाला है, यहाँ से इसको कॉपी कर रहे हैं, right, copy URL to clipboard, यहाँ से अपन इसको कॉपी कर लिया है। अभी अपन कहाँ पे जाएंगे, डेस्कटॉप एप्लीकेशन पे।
तो अभी अपन यहाँ पे अपने GitHub Desktop एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। यहाँ पे अपन फाइल में जाएंगे, फाइल में जाके अपन क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए Clone Repository, राइट। सो यहाँ से इस Clone Repository पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अपने पास ये आ जाएगा GitHub dot com, GitHub enterprises और यूआरएल। क्योंकि अपन ने यूआरएल वहाँ से कॉपी किया है ऑलरेडी, तो अपन यहाँ पे क्या करेंगे कि यूआरएल में जाएंगे और यहाँ पे अपन जो यूआरएल कॉपी किया था उसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, right, test repo dot dot git, right. अब यहाँ पे देखिए ये जो लोकल पाथ है, यानी कि लोकल सिस्टम पे इसको कॉपी करेगा, जहाँ पे अपने को डेस्टिनेशन है, ये डेस्टिनेशन यहाँ पे अपने पास आ जाएगा, राइट, माई वाई टी, और यहाँ पे टेस्ट रेपो यहाँ पे ये आ गया है, करेक्ट। अब यहाँ से क्या करेंगे अपन इसको, अपन इसको चेंज भी कर सकते हैं। मैं इसको यहाँ से चेंज कर सकता हूँ। तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, इसको आ, अपने को जहाँ पे भी इसको रखना है, राइट, वहाँ पे अपन इसको रख सकते हैं। तो मैं इसको यहाँ पे GitHub में ही रख देता हूँ ताकि आपको इजी रहेगा। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको जो अपना GitHub डायरेक्टरी है जहाँ पे अपने नोट्स पड़े हुए हैं वहाँ पे मैं इसको रख देता हूँ। और यहाँ पे ये GitHub इसी टाइप से यहाँ पे एक फोल्डर अपने पास बन जाएगा। अब यहाँ से मैं इसको क्लोन पे क्लिक करूंगा तो यहाँ से क्लोनिंग स्टार्ट हो जाएगी, राइट। क्लोनिंग टेस्ट रेपो, यानी कि देखिए यहाँ पे क्लोनिंग इनटू, यहाँ पे जो अपना पाथ है यहाँ पे है, और यहाँ से देखिए पूरा का पूरा ये डन हो गया है, यानी कि सारे के सारा जो भी वहाँ पे फाइल्स थी वो सारी की सारी अपने लोकल सिस्टम पे कॉपी हो जाएगी, राइट। जैसे ही यहाँ से कॉपी हो जाएगी उसके बाद भी अपन यहाँ से क्या कर सकते हैं, अपना यहाँ पे देख सकते हैं करंट Repository. इस Repository लिस्ट में यानी कि व्यू में जाके भी अपन देख सकते हैं, व्यू और Repository लिस्ट। यहाँ पे देखिए यहाँ पे पूरी की पूरी Repository की लिस्ट आ जाएगी जो कि अपने लोकल सिस्टम पे क्लोन्ड है, राइट। जैसे dsa है ये डिलीट हो गया है या रिमूव हो गया है जो भी, इसलिए यहाँ पे ये वार्निंग या एरर जैसा साइन दे रहा है, बाकी में कोई दिक्कत नहीं है, राइट। और यहाँ पे देखिए टेस्ट रेपो यहाँ पे बन गया है, और टेस्ट रेपो पे जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे यानी करंट Repository अपन यहाँ पे इसको सेट कर सकते हैं टेस्ट रेपो को। मैं यहाँ पे आपको इसको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको लोकल सिस्टम में दिखाता हूँ। यहाँ पे जो ये वाला पाथ दिया था अपन ने, ये वाला इस पाथ पे यहाँ पे टेस्ट रेपो यहाँ पे कॉपी हो गया है, करेक्ट। यहाँ पे देखिए ये टेस्ट रेपो है, Repository है जो वहाँ से कॉपी हो गई है, और इसमें जो डेटा होगा वो यहाँ पे वो डेटा है जो कि सारा का सारा सर्वर पे पड़ा हुआ है, राइट। सर्वर पे यहाँ पे रीडमी और ये है, ये मैं आपको वहाँ पे भी सर्वर पे भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ से आप कंपेयर कर सकते हैं, राइट। यहाँ पे रीडमी और टेक्स्ट फाइल दो फाइल है और दोनों की दोनों फाइल यहाँ पे कॉपी हो गई है, और ये एक हिडन फोल्डर है डॉट गिट, ये इनिशियलाइजेशन के लिए होता है, तो ये ये वाला भी यहाँ पे कॉपी हो गया है, राइट। यानी कि अपना जो सर्वर से code है वो अभी यहाँ पे हो गया। अभी अगर यहाँ पे अपन जो भी चेंजेस करेंगे तो वहाँ पे सर्वर पे रिफ्लेक्ट नहीं होंगे जब तक कि अपने इसको पुश करते हैं, मर्ज नहीं करते हैं, राइट। यहाँ पे ये code को अगर मर्ज नहीं करेंगे तब तक ये वहाँ पे रिफ्लेक्ट नहीं होने वाला है, राइट। तो इसी प्रोसेस को क्लोनिंग बोलते हैं, यानी कि वहाँ से कॉपी करने की जो प्रोसेस है उसको क्लोनिंग बोलेंगे, और या फिर इसको अपन टेक्निकली क्लोन बोलते हैं कि इसको कैसे क्लोन करना है, यानी कि उसका कॉपी यहाँ पे लोकल पे कैसे बनाना है। सो आई होप आपको क्लोनिंग समझ में आ गई कि एक Repository को कैसे अपन क्लोन करते हैं। अभी बात करेंगे अपन कि ब्रांच कैसे बनाएंगे, GitHub Branch क्या होती है, राइट। अब यहाँ पे क्या किया अपन ने, यहाँ से जो सर्वर था अपना, ये मान लो ये सर्वर था, तो यहाँ पे अपन ने क्या किया, सर्वर से जो सर्वर में जो अपना Repository था उसको यहाँ पे लोकली यहाँ पे अपन ने कॉपी कर लिया, राइट, क्लोन कर लिया है। तो ये हो जाएगा अपना क्लोन, राइट, ये मैंने आपको बता दिया है। अभी अपन बात करते हैं कि ब्रांच की, राइट, जो ब्रांच है अपना, ब्रांच क्या होता है बेसिकली, राइट। अभी क्या हुआ कि अपना आ, यहाँ पे जो लोकल सिस्टम में अपन इसको कॉपी कर लिया है, राइट। अब यहाँ पे अगर अपन एक ही ब्रांच रखेंगे इसका, यानी कि ये हो जाएगा अपना मेन ब्रांच, यानी कि मेन ये अपना जैसे अपना अपना पेड़ रहता है, पेड़ में क्या होता है, ये अपना मेन हो गया, राइट। तो ये अपना मेन स्टेम हो गया, राइट, तना हो गया। अब ये ये उसी टाइप से वर्क करेगा जैसे तना हो गया। अब इससे मान लो कि अपने ये ब्रांच निकाल दिया एक, अब इस ब्रांच में जो भी अपने मतलब पत्तियां आएगी या और ब्रांचेस निकलेगी तो वो इस पे इफेक्ट नहीं करेगी, राइट, ये अपना मेन रहेगा। उसी टाइप से यहाँ पे भी क्या रहता है कि ये अपना जो है वो मास्टर ब्रांच हो जाएगा, यानी कि मेन कोड हो गया अपना, ये क्या हो जाएगा अपना मेन कोड हो गया, राइट। सो बेसिकली क्या है, ये वीसीएस है, version control सिस्टम है, राइट। तो यानी कि अभी क्या करूंगा मैं, यहाँ से इसमें से एक सेपरेट ब्रांच निकालूंगा। ब्रांच कैसे निकालते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा GitHub Desktop एप्लीकेशन के थ्रू कि कैसे ब्रांच बनाते हैं। अब इस ब्रांच में मैं क्या करूंगा, मॉडिफिकेशन करूंगा, राइट, और ये सारे के सारे मॉडिफिकेशन है इसमें मास्टर वाले जो ब्रांच है इसमें रिफ्लेक्ट नहीं होंगे तब तक कि जब तक मैं इसमें मर्ज नहीं करता हूँ, राइट। ये सारे चेंजेस यहाँ पे मैं इसको कोड चेंज करूंगा अपने सेपरेट ब्रांच में, उसका टेस्टिंग वेस्टिंग करूंगा जो भी करना है, उसके बाद में वापस मैं इसको जब इसमें मर्ज कर दूंगा उस टाइम पे यहाँ पे अब यहाँ पे अपन चेक करेंगे मेन वाले ब्रांच में, राइट। इसके इसके वर्जन हो गए यहाँ पे वन टू थ्री इस टाइप से, राइट। तो यहाँ पे अब यहाँ पे जैसे मर्ज करूंगा उसके बाद में ये सारे के सारे कोड अपना मेन ब्रांच में चले जाएंगे, राइट। ब्रांच कैसे क्रिएट करते हैं मैं वो देखते हैं अपन। सो, अभी अपन ने ये Repository अपना क्लोन कर लिया है, राइट, टेस्ट रेपो। तो अपन यहाँ पे जाएंगे GitHub Desktop एप्लीकेशन में, यहाँ पे अपना ये मेन ब्रांच है। यहाँ पे देखिए करंट ब्रांच क्या दिखा रहा है, मेन ब्रांच दिखा रहा है। यहाँ से मुझे क्या करना है, मेन ब्रांच में अगर यहाँ पे डायरेक्ट चेंज करने है तो डायरेक्ट कर सकते हैं अपन, या अपना यहाँ से अपन दूसरा ब्रांच बना सकते हैं। तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, यहाँ पे अपन जाएंगे क्रिएट करंट ब्रांच में और यहाँ से भी अपन न्यू ब्रांच बना सकते हैं। दूसरा अपन यहाँ पे ब्रांच में जाएंगे और यहाँ से भी अपने पास न्यू ब्रांच का ऑप्शन आता है, राइट। दो, दो ऑप्शन है, दो तरीके से आप ब्रांच बना सकते हैं GitHub Desktop एप्लीकेशन के थ्रू, राइट। सो अपन जाते हैं न्यू ब्रांच के थ्रू। तो यहाँ पे मैं क्या किया, न्यू ब्रांच, राइट। यहाँ पे अपना ब्रांच का नाम दे देंगे, जो भी अपने को नाम देना है। यहाँ से देखिए मैं देता हूँ आपको टेस्ट ब्रांच, राइट। यहाँ पे टेस्ट ब्रांच मैंने नाम दे दिया, जो भी नाम अपने हिसाब से आपको देना है वो आप यहाँ आप यहाँ पे दे सकते हो, राइट। अब your branch will be based on your current checked out branch, right. अब चेक्ड आउट ब्रांच कौन सी है, अपनी जो मेन ब्रांच है, यानी कि यहाँ पे कौन सी ब्रांच है, मेन ब्रांच है, राइट। अब मेन ब्रांच से यहाँ पे अपनी ये जो ब्रांच बनेगी ये उस मेन ब्रांच पे बेस्ड रहेगी, राइट। यानी कि मेन ब्रांच का कोड इसमें सारा रहने वाला है, राइट। यहाँ से क्रिएट ब्रांच करता हूँ मैं, तो यहाँ से अपने पास ये ब्रांच क्रिएट हो रही है, राइट। तो यहाँ पे देखिए अभी यहाँ पे जो करंट ब्रांच है अभी टेस्ट ब्रांच, यानी कि ऑटोमेटिकली ये ब्रांच क्रिएट हुई और यहाँ पे करंट ब्रांच सेट हो गई है, राइट। यहाँ पे देखिए यहाँ पे दो ब्रांच, डिफॉल्ट ब्रांच कौन सी अपनी मेन ब्रांच है, राइट, और यहाँ पे अपने जो रिसेंट अपन ने ब्रांच बनाया है वो हो जाएगी टेस्ट ब्रांच। अब आपको ध्यान रखना है ये मेन ब्रांच है और ब्रांच से भी ब्रांच बना सकते हैं, यानी कि सब ब्रांच भी अपन यहाँ पे बना सकते हैं। यानी कि जो यहाँ से ये ब्रांच बनाई है अपन ने तो ये सेपरेट ब्रांच बन गई अभी। अब इसमें जो भी चेंज करेंगे अपन वो सारे के सारे मेन में रिफ्लेक्ट नहीं होने वाले तब तक जब तक कि अपन इसको मर्ज नहीं करते हैं, राइट। अब यहाँ पे आपको एक और ध्यान रखना है, यहाँ से अपन जैसे ये हो गया, राइट, अब यहाँ से एक और ब्रांच बना सकते हैं अपन, राइट, ऐसे, और यहाँ से फिर एक और ब्रांच बना सकते हैं, यानी कि कितने भी ब्रांच अपन बना सकते हैं, तो ये कोई लिमिटेशन नहीं है इस पे। तो आई होप आपको इतना समझ में आया है कि Repository को कैसे क्लोन करते हैं, यानी कि सर्वर से लोकल सिस्टम पे कैसे लाते हैं, राइट। उसके बाद में उसमें ब्रांच कैसे बनाते हैं, वो सारा मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया है। अब नेक्स्ट वीडियो में अपन देखेंगे कि जो ब्रांच बनाई है अपन ने, उस ब्रांच के थ्रू अपन उसमें को, आ, कुछ चेंज करेंगे, मॉडिफाई करेंगे फाइल्स को, और फिर उसको मेन ब्रांच में देखेंगे कि उसको कैसे मेन ब्रांच में आ, अपने को डालना है, राइट। वो सारा अपन डिटेल में देखने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में।
Thank you for watching the complete video. Please video को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आपको अपडेटेड वीडियोज मिलती रहेगी, और कमेंट करके बताओ कि ये वाला वीडियो आपको कैसा लगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and keep exploring.